आज हम लोग जानेंगे कुछ kitchen tips and tricks जो कि हमारे काम को और भी ज़्यादा आसान करे। तो चलिए जानते हैं kitchen tips. सबसे पहले हम लोग kitchen tips जानेंगे। ये एक्चुअली kitchen tips नहीं है, घर की टिप्स हैं। घर की टिप्स ये हैं कि आ, क्या होता है, अचानक मेहमान आ जाते हैं तो हमारे पास में जो बिछाने का, नीचे बिछाने का तो रहता ही है, लेकिन जो पिलो रहता है ना वो नॉर्मली बहुत ज़्यादा नहीं रहते, मतलब जितना नॉर्मली घर पे रहते हैं लोग उतने ही रहता है। तो आप क्या कर सकते हैं, तुरंत पिलो कवर बना सकते हैं। तो वो कैसे बनाएंगे, एक जो हमारे हम लोग ठंडी में ओढ़ते हैं ना चादर, तो वो चादर रहती है एकदम मुलायम वाला, तो वो चादर को क्या करें, एक pillow cover, extra pillow cover तो रहता ही है क्योंकि हम लोग एक धोते हैं तो एक सुखाते हैं या फिर एक लगाते हैं, तो इस तरह से दो पिलो कवर तो हमारे पास में नॉर्मली रहते ही है। तो क्या करें, जो चादर रहती है ना, चादर बोल सकते हैं मुलायम वाला, तो वो चादर को पिलो कवर के अंदर डाल दे। देखिए इस तरह से बहुत ही आसानी से ये चला जाता है और आप देख सकते हैं हमारे जो पिलो कवर है वो रेडी हो गया है। मतलब कितना आसान है ना पिलो कवर। और ये जो पिलो कवर है, नॉर्मल जो हमारा पिलो कवर रहता है उससे काफ़ी मुलायम भी बनती है, तो सोने में काफ़ी आरामदायक भी रहता है। तो आप दोनों चादर को पिलो कवर के अंदर डाल दें। देखिए इस तरह से मैंने डाल दी हूँ और आप देख सकते हैं हमारी जो पिलो कवर है कितनी अच्छी तरह से तैयार हुई है। तो इस तरह से आप पिलो कवर घर पे ही तैयार कर सकते हैं। नेक्स्ट टिप्स एंड ट्रिक्स जानेंगे हम लोग। कभी कभी क्या होता है, डब्बे हमको ढूंढने में बड़ी परेशानी होती है और हमारे पास में थालियाँ रहती हैं जो आ, मतलब कि जो यूज़ेबल थाली नहीं, यूज़ेबल थाली जो है, जो जो हम कभी यूज़ नहीं करते, वो थाली हमारे पास में पड़ी रहती है। तो आप क्या कर सकते हैं, दो थाली ले सकते हैं, दो थाली ले और उसके बाद में एक थाली में जो दाने हैं ना, दाने, कोई भी दाने, आप चने के दाने लो या फिर कोई दाल लो जो बड़े बड़े थोड़े दाने हैं, तो वो दाने ले। उसके बाद में उसके ऊपर और एक छोटा सा छोटा थाली रखें, मतलब बहुत ज़्यादा नहीं, मतलब वो थाली से थोड़ा छोटा होना चाहिए, उन्हें रखें। उसके बाद में उसके ऊपर में जो हम लोग नॉर्मली यूज़ कर रहे हैं, अभी तुरंत यूज़ करते हैं, जैसे सुबह हम लोग चाय बनाने के लिए यूज़ करते हैं, शक्कर चाय पत्ती हमारे पास में ही होना चाहिए। सब्ज़ी हम लोग बनाते हैं तो जो रहता है ना दाम, हल्दी मिर्ची के डब्बे और नमक के डब्बे, तो वो हमारे पास में रहना चाहिए। इससे हमको ढूंढने में बहुत ही ज़्यादा दिक्कत नहीं होती, बहुत ही आसान होती है। तो ये सब रख दें और इन्हें एकदम तुरंत जो गैस है ना, गैस के तुरंत बाजू में रख दें। और आप देख सकते हैं ये हम लोग इन्हें घुमा भी सकते हैं, राउंड गोल गोल, ये देखिए इस तरह से। तो इस तरह से आप जो थाली है जो हम यूज़ नहीं करते वो थाली को भी यूज़ कर सकते हैं और अपने पास में अपने जो काम है उसको आसान कर सकते हैं। तो इस देखिए हमारी जो थाली है कितनी अच्छी तरह से ये घूम रही है। नेक्स्ट हम लोग जानेंगे, जब भी आप आटा गूंथते हैं तो आटे में थोड़ा सा नमक ज़रूर डालें। उससे क्या होता है, अगर आपकी सब्ज़ी में नमक कम है ना तो ये बैलेंस हो जाती है।
इसलिए और सब्ज़ी, ये जो रोटी का टेस्ट है ना, वो भी थोड़ा सा बढ़ जाता है मतलब कि थोड़ा अच्छा आता है। अगर आप नमक नहीं डालोगे तो फीका फीका जो रोटी का टेस्ट है ना, वो आता है। थोड़ा सा नमक ज़रूर डाल दें। अगर आप थोड़ा और ज़्यादा मतलब कि अच्छा और टेस्टी बनाना चाहते हैं तो थोड़ा सा तेल भी डाल सकते हैं। उससे भी आपकी जो रोटी है वो बहुत ही अच्छी और टेस्टी बनती है। उसके बाद में हम लोग नमक और तेल डाल रहे हैं। उसके बाद में थोड़े थोड़े पानी डाल के इसकी आटा गूँथ लीजिए। जैसे नॉर्मली आटा गूँथते हैं, वो तो मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपको पता है कि आटा कैसे गूँथते हैं। तो आटा गूँथ लें। उसके बाद में आटे को क्या करें, कम से कम दस से पंद्रह मिनट ढक कर रखें। ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, आपको अगर मुलायम रोटी चाहिए तो। तो इन्हें ढक कर रखें। उसके बाद में इसकी रोटी बनाएँ तो आपकी जो रोटी है वो बहुत ही ज़्यादा फूली फूली बनेंगे, देखिए इस तरह से, और बहुत ही ज़्यादा मुलायम बनेंगे। नेक्स्ट टिप्स हम लोग जानेंगे सोयाबीन को लेकर। जो सोयाबीन रहती है ना, सोयाबीन वड़ी जो रहता है, उसका जो सब्ज़ी है ना काफ़ी टेस्टी बनती है, मुझे तो बहुत अच्छा लगता है, आप लोगों को पता नहीं। तो वो सोयाबीन की बड़ी है ना, उसको क्या करें, बनाने से पहले कम से कम दस से पंद्रह मिनट पहले भिगो दे अच्छी तरह से। भिगोने के बाद में वो भीग जाती है, बहुत ही आसानी से ही भीग जाती है, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता। उसके बाद में क्या करें, इनकी ना पानी निकाल ले, पानी को अच्छी तरह से निचोड़ ले। देखिए इस तरह से पानी पूरे सोयाबीन वड़ी से निचोड़ ले। देखिए इस तरह से निचोड़ना है। उसके बाद में क्या करना है, इन्हें ना हल्का सा पैन, एक गैस में पैन रखें, पैन में थोड़ा सा तेल डालें और इन्हें ना हल्का सा भून लेना है। नॉर्मली बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, बहुत ज़्यादा जलने तक, बस हल्का सा भूनना है। उसके बाद में इसकी सब्ज़ी बनाएं तो इसकी जो सब्ज़ी है ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी, आपको लगेगा ही नहीं, मतलब सोयाबीन वड़ी के जो कच्चापना रहता है ना वो ख़त्म हो जाती है और इसका जो टेस्ट है वो दुगना बढ़ जाती है। तो इस तरह से आप सोयाबीन वड़ी की सब्ज़ी बनाएं। नेक्स्ट हम लोग जानेंगे दाल चावल की जब भी आप खिचड़ी बनाते हैं तो क्या करें, जो दाल चावल रहती है ना उसको कम से कम आधा से एक घंटा पहले भिगो दे। उसके बाद में उसकी खिचड़ी बनाए तो उसकी खिचड़ी जो है ना वो खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। भिगोई हुई दाल चावल की खिचड़ी और नॉर्मली दाल चावल की खिचड़ी में बहुत फ़र्क है। अगर आप भिगो कर बना रहे तो उसका जो टेस्ट है ना वो दुगना बढ़ जाती है। तो इस तरह से दाल चावल की खिचड़ी बनाएं। नेक्स्ट हम लोग जानेंगे झाड़ू को लेकर। हमारे घर का कचरा साफ़ करने वाली झाड़ू को हम कभी देखते भी नहीं और उन्हें साफ़ भी नहीं करते, लेकिन उन्हें आप कभी-कभी साफ़ कर किया करें। उनको सबसे पहले झाड़ू ले, उसको जो हमारी कंगवा रहती है ना कंघा, तो उससे अच्छी तरह से देखिए जैसे हम लोग कंघी करते हैं वैसे ही कर ले झाड़ू को। उसके बाद में हम लोग इसमें डालेंगे हार्पिक। जो हार्पिक रहता है ना बाथरूम साफ़ करने का, उससे ये झाड़ू बहुत अच्छी तरह से साफ़ होती है। तो उन्हें डालें और इन्हें ब्रश से देखिए इस तरह से थोड़ा पानी डाल के ब्रश से इन्हें अच्छी तरह से साफ़ करें तो इससे ना बहुत अच्छी तरह से हमारी जो झाड़ू है वो साफ़ हो जाती है। इसमें कोई भी कचरा या फिर कीटाणु कुछ नहीं रहता। तो इस तरह से आप साफ़ कर ले। उसके बाद में क्या करना है, इन्हें अच्छी तरह से पानी से धो ले और इन्हें सुखा ले।
तो सुखाना भी कैसे है इस, क्योंकि झाड़ू जो है वो बहुत जल्दी नहीं सूखती तो क्या करें थोड़ा थोड़ा झाड़ू में से पोर्शन लें और इन्हें चिमटे से, ये देखिए इस तरह से चिपकाते जाए, मैं चिपकाना ही बोल रही हूँ। और ये देखिए इस तरह से आप झाड़ू को सुखा दें, इससे बहुत जल्दी झाड़ू जो है ना वो सूख जाती है। तो इस तरह से कुछ kitchen tips को फॉलो करके आप अपने काम को आसान बनाएं, अपने घर को अच्छे रखें। धन्यवाद।